असिकाल जी न्यूज एशिया पंजबी देखरेयां तुसी ते मैं हां कुल्वान सिंग एक वर फेर मैं और गोगिन शरन परशाद जी एक नवी वीडियो एक नवी विचार चार्चा दे नाल ताडरूबरू होया अज दी इस वीडियो इस विचार चार्चा दे विच असी पिसली वीडियो दे टॉपिक नो अग्यवदाओं दे होए गलबात करांगे सर्जरी तो पहला आयरवेर अजमाओं ते उदे विच साड़ा विशा चाल रहा है सी गौल ब्रेडर स्टोन यानि की पित्ते दी पत्री बिना अपरेशन बार कड़न दे नुसके करने में पत्री बिच पिसली वारा सी गल की टी सी एक जहे असान उसके दी जड़ा कि लीवर डितोक्सिफिकेशन लीवर क्लिंजिंग अला वार फार्मूला सी उदे नाला असी किस तरीक की नाला लीवर नू जड़ा जड़ा बाहर कड़ साल्ट से एक सीगा ऑली वाइल वर्जिन ऑली वाइल तो ए तिन चीजां देनाल आसी जड़ा लीवर क्लेंजिंग दा फार्मूला दस्यां जड़ा पत्रियां नू किस तरह फैदा हुछी कि टेस्टिमोनियल वी आसी तो नू देवेचे दखाया थी पबलिक नू किस तरह आराम आया उस पार्मूले जनाल ओ भी तो नू दखाया गया से अज असी उसे कड़ी नू अग्गे बताऊंदे हुए गोविन सरन परशाज जी तो ए जान देया कि की सिर्फ पित्तेरियां पत्रियां कड़न दा सिर्फ ओही एक पार्मूला सी जा फिर इस तो हैं उम्र में उन सभी को चड़नसपर्स और चोटो को सुबासिस और अभी मेरे काल से वीडियो को पॉलिक की वे जाज़ा समय नहीं हुआ और लगबग पचास पॉल आ चुके हैं तो आप समझ सकते हैं मैं समझ सकता हूं कि भाई होने का फर्ज और हम जो काम कर रहें तो हम लगता है कि हम सही काम कर ता वहां जो पुस्तक है तो इस हैं तो सब्सक का स्वाद है आपके सामने कर रहें और इसके परिनाम भी जब जब मिलेगा और आप जैसे Бाई बैनों का साथ मिलेगा तो हम अपने बरतमान में और आने वाली फीडियों को हम बचा सकते हैं खास करके तो और इस पिलसिले में मैं ज़्यादा समय ना लेते हूँ मैं कि चाहता हूँ कि हम पितासे की पत्री पे आईरवेद सरजरी से पहले आईरवेद अजमाएं डॉक्टर अनुराग वीजय बरगी जिन्होंने लिखी है उन्होंने और कौंपों से उपचारों को इसके लिए बहुत ही ज़्यादा सुरच्छित और काम्याब बताया है उसके बारे में जानकारी रेते हैं और इस जानकारी को आप बार बार सुनकर नोट करके अपने आसपास या किसी को भी तकलीफ है यह जरूर कहूंगा कि जब कि आप अपने नजदी की आयरुवेदिक चिकित्सक के प्रामर्स के अनुसार ही आयरुवेदिक दवाईयों का सेबन करें मतलब उनके सरच्छन में लेकिन जो घरेलू उपचार है उन सभी उपचारों को परहेज है जैसे अभी बात हो रही थी एक बहन से मैं उसी थोड़ जैसे की हम किसी से जगड़ा करने के लिए उसको गाली देते हैं और हमें कुछ नहीं बोल रहा है लेकिन अगर बार बार गाली देते रहेंगे एक दिन व अमारी गर्दन काड़़ एगा ति उसी तरीके से अगर हम कोई रोगी हो गए हैं किसी रोग से गरस्त गज़ हो कि अगर हम परहेज दीट यह रहा है । नदानी में जो हो गया हो गया पहले भोल दिया बोल दिया होगा आप तो बैसे सरीर भी ऐसे है कि अगर रहें बता रहा हूँ दिल कि दिल में जो बाते थी बोल रहा हूं लेकिन अब हम जानते हैं पढ़ते हैं सरजरी से पहले आयरुवेद अजमाई ये बाते इसलिए कह रहा हूं कि अगर आपके हाथ ऐसी किताबे लगती है तो आपके मन में क्या होगा आप कैसे करेंगे उस पे भी विचार करेंगे तो इ जीरी 100 ग्राम चलता है कई लोगों के लिए नए नाम होंगे ये सारी की सारी आपको पंसारी की दुकान पर मिल जाता है और जल कुंबी जो चार है जल कुंबी एक एसा पौधा है जिसका एक और आयो की सixíराव के लिए होता है हमारे तलाबों में तिरता नल्यों में तैहरता रहता हो पौधा न जल के ऊपर तैहरता रहता है तो यह चार सो ग्रम बायोडिं सो ग्राम काला नमक सmost्ध्ध्व нрав इंद्र जौ सो ग्रमbuilding जी सौ ग्राम यानि सारी चीजे बराबर रखनी है जल कुम्भी की जो चार है उसको चार गुना रखना है इसे लिए इन सभी द्रब्यों को अलग-अलग बारिक पीस कर कपड़ चंचूरन बनाकर एक साथ इकठा करके किसी डब्बे में रख लें कपड़ चंचूरन क्या होता है कपड़ चंचूरन होता है कि जैसे हमारे पास कोई सूती कपड़ा है और उस पे हम किसी पाउडर को डालते हैं या आटे को हम उस पे डालते हैं और छटकते हैं तो नीचे से जो पाउडर गिरेगा वो कपड़ चंचूरन है यानि मैदे जितनी बारिक मैदे से भी बारिक क या औस्दी सेवन करें रात को सोने से पहले अरंडी के तेल में भूनी हुई हरड का चूरन तीन गरम की मात्रा में हलके गरम पानी के अनुपान के साथ नियमित रुप से सेवन करते रहें पूर्ण लाव होने तक पूरी तरह से पत्थे परहेज के साथ या औस्दी सेवन करत उसमें हरड को हरड लाके भून लें और छोटी हरड जोने बहुत अच्छी बात है तो छोटी हरड को भून के उसका पाउटर बनाके रख लें और उसमें से आधा चम्मच तीन गराम लगबग आधा चम्मच होता है आधे चम्मच पाउटर को हलके गरम पानी से रात को सोने स पहले इससे क्या है कि सुबह पेट भी अच्छे से साफ होगा और लाव होने में दो से तीन महीनों में गॉल कर बाहर हो जाती है पार्मुला एक बार दोबार बोल देंगे तक को दर्शक जो रहा है तो उसको काली जीरी 100 इंद्र जो सौ ग्राम काला नमक सौ ग्राम वायोडिंग सौ ग्राम जल कुम्भी चार चार्टो ग्राम अब एक चीज़ यहां पर हम जाखते चाहते कि अपना नियुजेसिया पंजा समाज यहां से आए दिन कोई ने कोई रिष्टेदार आता जाता रहता है कोई ने कोई आता जाता रहता है आप भारत से उसे बोलिए कि आप मेरे लिए कपड़े मतलाना आप मेरे लिए यहां का सिता सिताराम के छोले बटूरे मतलाना छोले कुल्चे मतलाना हल्दीराम की म पचा सकते हैं और करने की विदी है एक चमच दिन में तीन बार हलके भोई मतलब करम पानी से और रात को सोने से पहले अरंडी का तेल में भूना हुआ पाउडर मतलब भूना हुआ हरड और उसका बनाया हुआ पाउडर उसका सेवन करना है तो दो से तीन महिने तक लगतार से तिसरे उपचार पे इस पुस्तक में बताये तिसरे उपचार में लंबे समय तक नियमित रूप से पथे परहेज के साथ इन उस्दियों का सेवन करने से भी अनेकों रोगियों को गॉल स्टोन से मुक्ती मिली है और उस्दी जो है कप्रदक भसम एकसो पचीस मिलीग्राम क पूरी तरह से घुल जाती है यह दोनों आश्दी आप अपने किसी भी भारत के परतिश्ठित जो अच्छे आप जानते हैं मैं किसी कंपणी का नाम नहीं बता बोलना चाहूँगा हम परचारक नहीं हैं लेकिन यहीं कहूंगा कि पुराने अनुहबी और अच्छे निर्माताओं की दवाईयां ले अब इ सब्सक्राइब तो दस ग्राम का अगर डिबी मिलती है या पांच ग्राम की मिलती है उस तरीके से बराबर लेके उसको आप उतने पूडिये में बना लें थोड़ा बुद कम जाता हो जाए दो चार एमजी इनको बस लेके कपर तक बसंप एक सो पचीस में जो ग्राम इनको अपस में mix कर लेना है अब उसको काड़े बनाने के लिए क्या करें कि यहां पर बर्णन नहीं है तो एक भाई होने के आपको बता रहा हूं कि कुटकी और चिरायता बराबर मिलाखे जौकूट करके रख लीजे जौकूट जौकूट का मतलब होड़ा है दर दरा जौके साइच के बर उसको कुटके तोड़के टुकड़े हैं उसको रख लीजे और उसमें से एक चम्मच से लेके दो चम्मच तक इसको आठ से सोना गुने पानी में मतलब एक चम्मच आपने लिया आठ चम्मच पानी या सोला चम्मच पानी मतलब यह आयुवेदिक तरीपी से जो बताया जाता है ऐसे नॉर्मल कहा जाए तो आप यह कहलें कि दो चम्मच यह लिजिए एक गिलास पानी में चौथाई रहने तक उबाल दीजिए उबालने के पानी के साथ इन दोनों भशमों का सेवन कर लिजिए यह सिंपल है कि गजिए लेना कितना है इसका वह पासम लेनी कितनी है मात्रा कि इस मात्रा तो भशम की 125 मिली ग्राम तो वो कितना हो गया एक गहुं का चौथा हिस्सा एक गहुं का जितना बजन होता है उसका चौथा हिस्सा यानि बिल्कुल शोटी सी बारी गोली बना लेनी उसकी गोली भी नी बनानी वो तो दोलों पौड़र पूड़िया रहेगा थोड़ी सी इतनी सी आएगी जैसे लगेगा कि कुछ है ही नहीं ऐसा लिया फंकी मुह में डाला पीछे से काड़ा पी गए या काड़े में डालके पी गए इस तरीके से अब चलते हैं एक ऐसे उपचार पे जिसके बारे में हम जानते हैं पपीते की जड़ का अनूठा परियोग पपीते की जड़ का अनूठा परियोग अब जितने भी भाई बंदू जिनके पास पपीते के पेड़े नहीं हैं तो जिनके घरों में पेड है या जहां पंपिते की खेती करते हैं, तो उनसे संपर करेंगे, पंपिते की जड़ लगबग एक फूट लंबी, चाथ के अंगुठे जितनी मोटी, मतलब हाथ के अंगुठे जितनी मोटी, और एक फूट लगाए जाते था जो कौाड़िया लेने हैं नियए अपे लेने हैं इसके तीले he और ती रंग बनते था इस दाने यहाँ पर आपको यहाँ 527 अबम केुड़ारम यहीं चाहिए दो किलो के हो निम्बु का रस चाहिए इसके लिए यादि आपको पांच किलो निम्बु निचोड़ना पड़े या 2 किलो ये मात्रा है रेस्यों जो इन्होंने बताया है निर्मान वीधी जो है समान हमें तीन समान चाहिए निम्बू का रस पपीते की जड़ और कॉड़ियां पीली वाली 21 कॉड़ी एक फूट लंबी अंगुठे जितनी मोटी और निम्बू का रस अब सबसे पहले पपीते की जड़ को कद्दू कस करके इसके छोटे छोटे टुकडे कर लें पीली कॉड़ियों के साबूत ही लेना है इनको कूटने एवं पीसने की जरूरत नहीं है अब पपीते की जड़ एवं पीली कॉड़ियों को किसी काच के बरतन में रखके के रस में भीगो दें आठ से दस दिन तक इन सब को एक साथ भीगे रहने दें बीच बीच में इसे दूप में भी रखते रहें इस सबका पर यह होगा कि कुछ समय के बाद निम्बू के रस में निम्बू के रस के परभाब से कौडियां घुलने लग जाएगी और जब आपक पर बचे हुए अब द्रब्यों को फेक देना है प्राप्ते हुए तरल को किसी सीशे की बोतल में भर कर सुरच्छित रख लें हमने इस तरीके से कांच की जार लेनी है यह कांच की जार है आप इसमें निम्बू का रस डाला 21 कौडिये डाली और पपीते की जड़के छोटे-छोटे तुकले करके कद्दू कस करके उसको इसमें डाल दिए दस दिन बीस दिन बीच-बीच में इसको धूप में रखना है जब इसमें लगे कि कौडियां गल गई अब कौडियां ना हो तो फिर आप उसे चान के रख लें और यह है जो चाना हुआ है पपीते का और कौडियों का और निम्बू के रस से मिसरन एक तरह से आसब समझ लीजे आरिश समझ लीजे कोई भी चीज कह ले सकते हैं दवाई जी त्यार है या कांची समझ लें या कांची समझ लें ख़व बनाना आता है उस तरीके से इक तरह से इसको स्टोर करके रखना है जा और चार मात्रा में ले और इसमें इतनी मात्रा में पानी मिल के सुबह सबत Size कर आप तर गौल स्टोन का साइच घट गया या गायव हो गया इस अनोठी और चमतकार है कि सेवन करने से गौल स्टोन का आकार बढ़ना बंद हो जाता है तता पूरे पत्धे परहेज के साथ साथ साइयम पुर्वक और श्टोन करते रहने पर आने का अने करोगियों के गौल स्टोन रहा हो तो हो ठीक हो जाता है यह जरूरी है कि पुरी तरह से लाब होने तक, इस उस्दी का नियमित सेवन किया जाए और अच्छा तो यह हैं रहे प्रत्री गुलने के बाद भी दो तीन महीनों तक इस औस्दी का सेवन कर लिया जाए ताकि फिर से पत्री भविस्य में ना बन पाए तो आज हमने जाना कि किस तरीके से पपीते की जड़ निम्बू का रस और कौडियां पीली कौडियों की मदद से एक औस्दी बनाएं अप वीडियो के देखने वाले बाहर के जो हमारे भाईबंदू हैं परिवार हैं उनका साथ मुस्की लोग आपको पपीता ना मिले कोडियां ना मिले तो आप अपने जो भारत में रहरे भाईबंदू आपके परिवार हैं रिष्टदार हैं जिनके लिए जब आप आते हैं तो बहुत सारा समान लेकर आते हैं, तो आप उनसे उपहार सुरूप यही मांग लें, कि आप हमारे लिए मिहनत कर दीजे, और ये सुध चीजे बना के भेजी हमें, तो ये हो सकता है, कि आप मुझसे मांगे, मैं कोई बैमानी कर जाओं, लेकिन अगर आपने अपनी बेहन को, आ ये आपने नुश्खा बताया है, इसके लावा भी कुछ और है, अभी बहुत सारे हैं, क्योंकि अगर यूं कहलें कि आगर हम आहरुवेद की बात ना करें, सिर्फ हमने प्रमपरागत हमारे जोतने गाउं हैं, अगर हमारे भारत बरस में सात लाग से जादा गाउं हैं, औ हर पांच गाउं के अधार पे भी अगर एक बैद साला मान लिया जाए, आप समझेटे हैं कि इतने सारे गाउं में इतने सारे अलग अलग प्रकृति राइस्थान है, हर्याना है, ऐसा नहीं है कि उत्तर भारत के और पस्चिम भारत के पूरा भारत के लोग अपना अपनी स जाता कि वीडियो भी ज्यादा लंबा हो और लोगों को कंफूजन हो, तो मैं आप सभी की कंफूजन को दूर करने के लिए बात कहा देता हूं, जो मैं हमेशा एक बात हमेशा कहता हूं कि लोमडी जो है ना लोमडी हमें लोमडी से सिखनी चाहिए, लोमडी जब उच्छल उचल के अंगूर को लेना चारी थी और जब वो नहीं ले पाई तो उसने बोला अंगूर खटे हैं ना कि उसने अपने आपको दोस दिया उसने दोस अपने आपको नहीं दिया अपने मनोबल को नहीं गिराया उसने सामने वाले को गलत के ठैरा के अपना मनोबल बनाया रखा इसी तरीके से चिकित्सा छेत्र में भी गरेलू प्यार या जो भी है आपके पास जो उपलब्ध है वही उत्तम है जो प्राप्त है वही प्रयाप्त है जो प्राप्त नहीं है वो बेकार है सोना आज बहुत किम्ती है लेकिन मेरे पास नहीं है तो बेकार है उसकी कोई वैलू नहीं है मेरे पास नहीं है ना उसकी कोई वैलू नहीं मेरे पास जो है उसी की वैलू है तो इसी तरीके से सरल सरल उपचारों के साथ जो आप कर सकते हैं जो आपको समझ में आता है उन चीजों को और कहीं कहीं बार बार कि अगर कुछ आयरुवेदिक आउस की बनाने का सवाल उठा कोई मुश्कित नहीं है हम सड़े हुए टमाटर के सौस खा सकते हैं तो अपने घर में सड़ा रहे हैं सड़ाय हुए सेव के सिरके पी सकते हैं सड़ाय हुए अलग-अलग केमिकल डाल के कोल्डरिंग को सौक से पी सकते हैं एक लिटर नहीं चार हैं तो यह तो फिर भी अपने हाथ का बनाया हुए है इस तरीके से मैं यह भी भाई होने के लाज आत्येदें बता अगले जानकारी पे वह भी बहुत ही लोचक है और सबसे बड़ी बात है कि अभी अभी घि गाउं की बात कर रह रहे थे उसी में आ रहा है गाउं में आउसद रत्न नामक, आयुरुवेदी गरंथ में बतलाया गया उपचार, मतलब गाउं में आउसद रत्न, गाउं में भी आउसद होती है, उस पे किताबे लिखी गई है, मेरे पास किताब भी पड़ी हुए, मैं अभी आपको दो मिलड में दिखा भी दूँ, यह पुस्तके हैं, गाउं में आउसद रत्न, यह है डुतिय खंड, यह गाउं में आउसद रत्न, तृतिय खंड, इसी तरीके से और भी पुस्तके हैं, उठाने में दोई उठा के लाया, तो यह सारी चीजे जो हैं साच के साथ है, परमान के साथ है, तो इस पुस्तक में इनी पुस्तकों के गहन अध्यन के बाद, और इनको कई बार उप्योग में लाने के बाद, हमारे जो डॉक्टर हैं, अनुराग विजय बर्गी जी ने इन्होंने इस पुस्तक में डाला है तो गहीन न कहीन कुछ तो सच्चाई है इस बात को भी हमें विश्वास करना पड़ेगा क्योंकि बिना विश्वास के ग्यान है और विश्वास नहीं है तो उस ग्यान का सब बेकार बेलकुर इसकी भी जानकारी और यह भी बहुत ही सरल है नीसोथ 200 ग्राम इंद्र जो 200 ग्राम आप इसे 1 किलो की मात्रा में बनाएं पचास-पचास ग्राम की मात्रा में मतलब दोनों बरावर लेनी हैं इन दोनों औसदियों को बारिक कपड़ च्छान चूरन करके त्यार करक करें और में चुरण तीन से पांच ग्रम की मात्रा में सुबह साम दूद्थ के साथ सेवन करें तीन से पांच ग्रम यांनी आधे चमच से लेके एक चमच तक इसका सेवन करना है। हुआ है या औस दी मल का बेदन करने तथा बिरेचन करने के गुनों को गुनों के लिए आयरुवेद जगत में जानी जाती है आयरुवेद में इसे सुख बिरेचन औस दी का सर्व स्रेश्ट कहा गया है मतलब निसोथ से सुख बिरेचन होता है यानि पेट साफ जो होता है सुख पुर्वक होता है कश्ट पुर्वक नहीं होता इसका बानश्पतिक नाम ओकरियोलीना टेप्रेथम है चिकित्सा कारियों में इसकी जड़ की छाल का उप्यों किया जाता है इससे पेट में मरोड होक पीले रंग के पतले दस्त आते हैं, पेट में मरोड से बचने के लिए इसके साथ सोंट, सोंफ, आदि सुगंधित, दरब्बे तथा सेंधा नमक या मिस्री मिलाते हैं, पुराने से पुराने कब्ज, बबासीर, पीलिया, अनेकों परकार के पेट के रोग, बात रख, मतलब गठिया, आम बात, रुमाइटिक अर्सराइटिस्ट, खासी, दमा, तथा सूजन, रोग में पेट की सफाई के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, इसके सेवन से मल के साथ अनेक बिकार सरीर से बाहर हो जाते हैं, गौल स्टोन के संदर्व में तो पेट साफ करने वाली औ उपादियता अत्यधिक ही जाती है, इंदर जोग के परिचे के बारे में लिखते हैं, कूटज के कड़वे बीजो का इंदर जोग नाम से जाना जाता है, इनको आईरुवेद में तीनों दोस्त वायू पीत एवं कफ को सांथ करने वाला कहा गया है, इसके सेवन से अगनी बढ़ती है, पेट का दर्द तदा गॉल स्टोन का दर्द सांथ होता है, आईरुवेदीय गरंथ भाव परकास में इंदर जोग के बारे में इस परकार कहा गया है, संस्कृत का असलोग है, और तो इंदर बेत, रिदोसम, संगनम, संगराही, कटू, सितलम, जवारे सोथ का संचित परिचे, और हमारे पत्री में, पित की थैली की पत्री में, इन दो औस्दियों को बराबर मात्रा में मिलाके, कपड़ छंचूरन करके, तीन से पांच गराम दूद के साथ सुबह और साम सेवन करने से, पत्री, चाहे पत्री मुतरासे की हो, किड़नी की हो, या गॉल वेरेडर की हो, निकल जाता है, तो आप इसे भी अपना सकते हैं, इसमें नहीं लिखा हुआ है, लेकिन यह है कि एक से दो माह तक नियमित करने के बाद, हम अपनी जाच करा सकते हैं, कि उसमें एक महीना ले लिया, उसके बाद जाच करा है, कोई फरक नजर आ रह हैं, बाद ने उसके बाद के बाद बाद के बादॉट खांदल के काम करा सकते हैं, तो पत्रे दौर तो पत्री बढ़एं ते लिया, तो बाद तो बहुत ज्यादा बढ़ा होता इसका मतलब कि वह पहले गल गई होगी बाद में आपका दुवारा बन जा होगा ऐसा भी हो सकता है इसी चीज के लिए एक और योग बताते हैं आज हम इस बारतल आपको यहीं स्वाध्याय जो है इसको बंद करेंगे एक इसमें योग है हिम पुरी तरह से मुक्त हुए उनके अनुसार मतलब उन्होंने क्या इस्तमाल किया उसके बारे में बताते हैं पिते की पत्री से पिड़तों को साम के पांच बज़े तक अहार गरहन कर लेना चाहिए उसके बाद अहार गरहन नहीं करना चाहिए मतलब साम को पांच बज़े से पहले पहले भोजन कर लीजिए जो भी खाना पिना है सोने से पहले 200 मिली लीटर जैतुन का तेल 200 मिल जैतुन का तेल साथ में एक निम्बू का रस दो गिलास पानी में घोल कर दो तिन चम्मच सहद मिलाकर सिकंजी तियार कर ले बहुत ही सडल तरीका जोने लिखा है एक आपको लेना 200 मिल जैतुन का तेल एक निम्बू का रस सिकंजी बनाके उसमें सहद मिलाकर और जैतुन का तेल अकेला पीना किसी किसी के लिए कठिन हो सकता है इसलिए इसके साथ-साथ निम्बू की सिकंजी की भी चुस्कियां लेते रहें तता इस विधी से तेल एबम सिकंजी इन दोनों को पी जाएं मतलब भारण के तोर पे ये तेल है और ये सिकंजी हमारी तो दो चम्मच तेल पिया दो चार घुट शिकंजी पिया इस तरीके से 200 ml एक ही बार में रात को पीना है ये उनका अनुभव है कि इसको करते रहना चाहिए और इसी उप्चार को दुबारा यहां पढ़ते हुए मुझे होमियोपैथी की एक पुस्तक मेरे कल तो उस पुस्तक में भी इस बात का होमियोपैथी की किताब में चलिए में अगर इस बात का जिक्र रहा था कि आपको वहां पे दो से मिल तो नहीं लिखा वा था लेकिन एक पिंट या पना नहीं क्या लिखा था एक पॉइंट ऐसा कि लगवग 125 मिली लीटर जैतुन का तेल निम्बू के रस के साथ सुबह सुबह खाली पेट प्रती दिन नियम मचे पिया निम्बू का रस पिया ये निम्बू का रस और जैतुन का तेल का संबंद सिर्फ इसलिए है कि उल्टी ना हो ज्यादा जी ना मिचले अभी नोंने रात को पिया तो अब ये सोच सकते हैं कि हमारे जो भी ये सारे सरल उक्चार है इसको करना कोई मुश्किल नही तो वहां पर उसारे ताक पर रख देते हैं और सुरू हो जाते हैं तो यह जो आपने बताया है जो जैतुन का तेल और कजी वाला ये कितने दिन करना है तो नियमित रुप से यहां भी उन्होंने जिक्र नहीं किया है लेकिन इसका हम मैं तो ही कहूंगा कि 10-15 दिन करें या है चमत्कारी तेल इस पुस्तक को भी साथ के साथ पढ़ रहा था तो इस पुस्तक मैं टो ऐसे ऐसे बर्नन है कि वह हमारे तो होसी उडगें कि एसा भी होता है मतलब इतनी बहत्री कि तेल के चंदन के तेल को हम कैसे इस्तमाल करें कि गर में लड़ाई जगडा नहीं होगा लड़ेने वाले का मन ही लड़ेने का नहीं करेगा चंदन के तेल से तो ऐसे ऐसे ज्यान हमारे भरे पड़े हैं हमारे संसकारों में, हमारी परंपराओं में जरूरत है उन सभी को ग्यानों को कठ़ा करके अपने आपने उप्योग करना और उप्योग करके उसके अनुभवों को अपने समाज हित के लिए बताना कि कियां जगड़ा हो दा तो गए अच्छा तरया rapidly काम कर लिए इससे कर लिए कहर लिए कर लियो व Пईयदा के लीना पाणिने में पैसे जादा नहीं लग रह淘ा हो और नुकसान नहीं अगर किसी ने बॉला भाई यह दिया जला ले ना इससे बीमारी नहीं होगी ठीक है। स्वस्त होना है, तो आईरवेध को पढ़ें, आईरवेध को अपनाएं. आईरवेध फिर यह नहीं है, कि बहुत सारे ग्रांतो और वह सारी, नहीं. हमारी दादी-नानी के बताये गए संस्कार वाले ग्यान भी आईरवेध है. हमारे बड़े वुजुगों के द्वारा कही ग पढ़ना बायो केमिक पढ़ना और आईरवेद पढ़ना रसोई घर के उपचार वाली किताबे पढ़ना ये सारी चीजे बीच बीच में आदा गंटा पंदा मिनिट ऐसा रहता है और जो भी है तो आप सभी के ये है इस किताब का नाम है स्वास्त समंदी लोग कहावते मतलब कितना मत्र है चीजों का परचार परसार हमारी बरतमान पिड़ी के लिए और आने वाली पिडिए यूं की बचा रहना चाहिए आज अमेरिका पहुचना हो चोबीज पहले अमेरिका जाने में 36 गंटे लगते थे, दो दिन लगता था, अब अब अठारा गंटे, 20 गंटे के सफर में या जो भी होगा एक फ्लाइट डारेक्ट हो गई है, तो सुविधाये, विज्ञान के वरोसे हम सुविधाये ले सकते है हम अपनी स्वास्ता और सम्रिद्धी की रच्छा नहीं कर सकते इसके लिए से संपर्क करके इस जानकारी को अगर या कोई और जानकारी लेकि अपनी समस्या का समाधान कर सके जी मेरा संपर्क सुत्र है और आप सभी के आशिरवाद से सहयोग से अभी 23 अपरेल इतनी आप लोग के आशिरवाद ऐसा आशिरवाद है कि हमारी जागरुपता का अभियान है जमीनी इस्तर पर भी रंग दिखा रहा है तो 23 अपरेल को सोनीपत में जैन समाज में वहाँ पे सिबिर है जागरुपता सिबिर सोनीपत में जैन समाज और 23 तारिकी रात को ही हम 11 वजे की ट्रेन से पुरू लिया जहां हमारा स्वास्त्मलिद परिवार का केंदर है जहां पे धीरज भाई चलाते हैं आप धीरज भाई को सुनते हैं तो उनके द्वारा पाँच दिवसिये वहां पे बाता बरण में आस पास में उपलब्द जड़ी बुट्यों का हमें तो परेया ठीक हमने किताब में कि यह वाला पेड़ यहां पर ऐसे से काम होता है तो इस तरीके का प्रसिश्चन जो है एक तरह से कर लें या आपस में मिल्जूल के घ्यान का अधान-परदान होने की प्रक्रिया होने वाली यह दिवसिये उसमें सामिल होने जा रहे हैं और वहां से 5 साल बाद आप सभी के अशिलबात से मैं अपने जन्मस्थान बिहार में पहुंचूंघा है, और वहां पर निमंतरन साधी के कार्ड पे बजाबते फ्रंट पेज पे छपा है कि विवास हमारों में स्वदेशी चिकित्सा प्रामर्स सुविधा उपलब्द रहेगा और है यह जागरुकता आप लोगों के आसिरवाद से यह जो ट्रेंड चलाने का हमारा उदेश से है कि पहले हमारे गाउं में जो समुझाल का है तो और पर भुणता के लिए बैठा होना चाहिए कुछ पूंद होनी कि आने-जाने वाले वहां पर इस शर्ट के साथ एक अपने पन के साथ कि आप इस कड़ी को लगा तार आगे बढ़ाते रहेंगे आप से आगे जाएंगे बंदे मातर हो यह थे गोबिन भाई जिन्होंने हमें बताया कि कैसे ताश्य की पत्री मुत्राश्य की पत्री और कुछ समस्य और जो है वो चंद घर बेलू उपाओं के साथ हम उसे खुद वद खुद बिना सर्जरी के आईरवेद की साहता से कैसे निजात पा सकते हैं अमिद करते हैं कि ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो ज्यादा से ज्यादा जहां तक आप हो सके जिनको भी आप प्य प्याद रहे तो उनको आप ये वीडियो जरूर भेजिए क्योंकि ये वीडियो जन जन के काम आने वाली चीज है घर पे बैठे बिना तरजरी के आप किसी को अगर गौल बडर स्टोन या ऐसी समस्यां से निजात दिला वेते हैं तो हम समझेंगे कि इस वीडियो को बनाने पर रना भूलिएगा अगली बार फिर हाजर होंगे एक नए मुद्ध एक नए मैमान के साथ तब तक मुझे जो इजाज़ा था नलवाद